Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग इंग्लिश के एक महत्वपूर्ण टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए VVI होने वाला है। तो आज का प्रश्न हमारा इस प्रकार से होने वाला है कि what is Effective Communication। प्रश्न क्या है कि what is Effective Communication, कहने का अर्थ यह है कि प्रभावी संचार किसको कहते हैं। क्वेश्चन क्या है कि प्रभावी संचार हम लोग किसको कहते हैं, ठीक है। तो देखिए इसके पहले हम लोग को यह जानना पड़ेगा कि आखिर कम्युनिकेशन किसको कहते हैं, क्योंकि Effective Communication जानने से पहले हम लोग को कम्युनिकेशन पहले जानना पड़ेगा, ठीक है। और इसके पहले वाले वीडियोस में मैंने आपको कम्युनिकेशन का मतलब समझा दिया। कम्युनिकेशन का मतलब होता है अपनी बातों को, अपने विचारों को, अपने संदेशों को दूसरों तक पहुंचाने के माध्यम को हम लोग क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे बातें आ गई कि कम्युनिकेशन तक तो ठीक है, लेकिन Effective Communication किसको कहते हैं। तो कहने का अर्थ यह है कि जब आपके बातों को, जब आप अपने बातों को किसी और के पास पहुंचाते हो, ठीक है, और उसका कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता है, मीन्स उसका कोई प्रभाव उस पर पड़ता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Effective Communication। जैसे मान लीजिए मैं ही आपको पढ़ा रहा हूं और मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, लेकिन आपको अगर कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है तो Effective Communication हुआ क्या, नहीं हुआ, ठीक है। मीन्स मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अगर आपको समझ में आ रहा है तो वो Effective Communication हुआ, ठीक है। वही कह सकते हैं कि Effective Communication is the process of exchanging ideas, thoughts, opinion, knowledge and data so that the message is received and understood with clarity and purpose. Means कहा गया ना कि Effective Communication एक ऐसा प्रोसेस होता है, एक ऐसा प्रक्रिया होता है क्या करने का, तो आइडिया शेयर करने का, ठीक है। आइडियाज मतलब अपने विचारों को शेयर करने का, अपने सोच को शेयर करने, शेयर करने का, अपने ज्ञान को शेयर करने का एक ऐसा माध्यम होता है जिससे लोग जो है अपनी बातों को, आपकी बातों को जो है ना क्लियरिटी से, मीन्स स्पष्ट रूप से समझ सके, उसके साथ साथ पर्पस मतलब उद्देश्य के साथ समझ सके, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Effective Communication कहते हैं। क्या कहते हैं, Effective Communication कहते हैं। कहा गया कि when we communicate effectively both the sender and receive feel satisfied. Means कह सकते हैं कि जब हम लोग अच्छे तरीके से बात करते हैं ना, तो इसमें जो है ना, जो रिसीवर होता है, जो सेंडर होता है, मीन्स जो बोल रहा होता है, जो सुन रहा होता है, ठीक है, दोनों सेटिस्फाइड होना चाहिए, तभी ये Effective Communication कहलाएगा, अर्थात नहीं कहलाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं ही आपको बता रहा हूं और मैं अपने आप में सेटिस्फाइड फील नहीं होऊंगा, ठीक है, कि नहीं मैंने नहीं बता पाया बढ़िया से, तो ये अब Effective Communication हुआ क्या, नहीं हुआ, ठीक है। दोनों तरफ से सेटिस्फाइड होना चाहिए, आपको भी सेटिस्फैक्शन होना चाहिए और मुझे भी सेटिस्फैक्शन होना चाहिए कि मैंने सही मतलब अपना हंड्रेड परसेंट दिया, उसी को हम लोग Effective Communication कहते हैं। अब कहा गया है कि Effective Communication that is clearly and successfully delivered. कह सकते हैं कि Effective Communication एक ऐसा प्रक्रिया होता है जिसके माध्यम से हम लोग क्लियरली और सक्सेसफुली जो है ना कोई मैसेज को डिलीवर कर देते हैं, है ना, और रिसीव्ड एंड अंडरस्टूड, ठीक है, और किसी के बातों को हम लोग बढ़िया से समझ सकते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Effective Communication कहते हैं, ठीक है। यहां तक आप समझ गए होंगे कि आखिर Effective Communication किसको कहते हैं। अब बातें यहां पे आती है Effective Communication include, Effective Communication में कुछ और भी तत्व शामिल होते हैं, तो क्या-क्या चीजें शामिल हैं वो चीज को हम लोग जानेंगे। लेकिन उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग AEC पेपर 2 की तैयारी कर रहे हो और आप bbmku के विद्यार्थी हो, ठीक है, तो AEC 2 English के फुल्ली तैयारी दोस्तों करवा दिया गया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके साथ साथ अगर आपको इसका PDF चाहिए होगा तो PDF के लिए मेरे WhatsApp Group और Teligram Group में अवश्य जुड़ जाए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको करना क्या है, तो अपने मेजर पेपर का कमेंट मुझे अवश्य कर दीजिएगा ताकि मैं उसका संपूर्ण तैयारी आपको करवा सकूं, ठीक है। अब देखिए कहा गया है effective communication include, effective communication में कुछ और भी शामिल है, तो क्या शामिल है कि अगर आपको प्रभावी रूप से संचार करना है, प्रभावी रूप से बातचीत करना है, तो सबसे पहले आपको क्या बनना पड़ेगा, बी अ गुड लिसनर, ठीक है। सबसे पहले किसी के बातों को आपको सुनना पड़ेगा, किसी की बातों मतलब जो बोल रहा है उसके बातों को आपको बढ़िया से सुनना पड़ेगा। अगर आप उसके बातों को सुन ही नहीं पाओगे तो क्या आपको समझ में आएगा? जैसे मान लीजिए मैं ही आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, अगर आप मेरी बातों को ध्यान से नहीं सुनोगे तो क्या आपको क्वेश्चन समझ में आएगा? नहीं समझ में आएगा, ठीक है। इसलिए भाई कहा गया है कि बढ़िया से बातचीत करने के लिए, इस प्रभावी संचार के लिए सबसे पहले है कि आपको अच्छे से सुनना पड़ेगा। उसके बाद taking control of emotion and stress, ठीक है, मीन्स अपना स्ट्रेस और इमोशन को, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल में रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि अपने गुस्सा को किसी के ऊपर उतार दो आप, ठीक है, अपने इमोशन को किसी को दिखा दो, ऐसा नहीं, ठीक है। फिर कहा है कि यूजिंग पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, मीन्स कहा है कि कहा गया है कि बातचीत करते समय जो है ना आपको बॉडी लैंग्वेज का सही से प्रयोग करना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि मान लीजिए मैं आपको बता रहा हूँ, क्लास में मैं बता रहा हूँ, ठीक है, और मैं आप लोगों को ना देख करके पूरा कोना में देख रहा हूँ, दीवार के कोना में, ठीक है, तो क्या वो बढ़िया संचार हुआ? नहीं, ठीक है। मैं आपको अगर बता रहा हूँ तो आपके साथ आंखें मिला करके नहीं बात करूंगा, ठीक है, आपको आंखें मिला करके नहीं बताऊंगा, तो क्या वो बढ़िया संचार हुआ? नहीं हुआ। भाई कहा गया कि यूजिंग पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, कि जब आप किसी से बात करते हैं तो बढ़िया से आपको बॉडी लैंग्वेज का प्रयोग करना चाहिए। फिर कहा गया कि हैव कूल एंड क्लैम, ठीक है, कि किसी से बात करते समय जो है ना आपको कैसा होना चाहिए, कूल होना चाहिए, ठीक है, एंड क्लैम होना चाहिए, शांत होना चाहिए, है ना। फिर कहा गया है पांचवा में कि फोकस ऑन योर गोल, ठीक है, डोंट वेस्ट टाइम। मान लीजिए अगर आप किसी से बातचीत करते हैं, ठीक है, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आपका जो गोल है, जिस चीज के लिए आप बातचीत करने के लिए आए हैं, वो गोल पे आप लोग तुरंत आने, आने चाहिए, ठीक है। इसी को हम लोग इफेक्टिव प्रोनाउन, अ, Effective Communication कहते हैं, ठीक है। इस टाइम का वेस्ट नहीं करना है, है ना, जो बातें करनी है उसको कीजिए और तुरंत वहां से साइड हो जाइए, ठीक है। अब देखिए यहां तक हम लोग जान गए कि आखिर इसमें क्या-क्या शामिल होता है, लेकिन अब हम लोग जानेंगे कि some important parts of effective communication, कि Effective Communication के कुछ और इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, अनिवार्य पार्ट्स होते हैं, उसको हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो देखिए इसके अगर इंपॉर्टेंट पार्ट्स की बात करें तो पहला आपका है कंप्लीटनेस। क्या है कंप्लीटनेस, जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में संपूर्णता। क्या कहते हैं संपूर्णता में इस पूरी तरीके से, ठीक है। फिर दूसरा है कॉन्सियंस, मतलब होता है संक्षिप्तता, ठीक है, मीन्स छोटे शब्दों में, ठीक है। फिर तीसरा है कॉन्सिडरेशन, ठीक है, तीसरा क्या है कॉन्सिडरेशन, मतलब विचार करना, ठीक है। फिर चौथा आपका है कॉन्क्रीटनेस, ठीक है, मीन्स ठोसपन, ठीक है। और आगे है पांचवा आपका है क्लियरिटी। क्लियरिटी का मतलब होता है स्पष्टता, ठीक है। ये पांच विषय पे जो हम लोग अभी चर्चा करेंगे, एकदम क्लियरली चर्चा करेंगे कि आखिर क्या-क्या चीजें इसमें बताई गई है, और इसी सेम तरीके से जो आपको एग्जामिनेशन में लिखना है, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कंप्लीटनेस का। किसका? कंप्लीटनेस का, ठीक है। तो लिखेंगे इस प्रकार से कि message should be complete and bring desirable result. Means completeness का मतलब होता है संपूर्ण तरीके से अगर आप किसी चीज को बता रहे हो, ठीक है, तो आपको बढ़िया से बताना पड़ेगा, ऐसा बताना पड़ेगा, संपूर्ण जानकारी देना पड़ेगा ताकि लोग जो है उसको संतुष्ट महसूस हो सके। वही खबर कि मैसेज शुड बी कंप्लीट, जो आप मैसेज दे रहे हैं लोगों को वो कैसा होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, संपूर्ण होना चाहिए, एंड ब्रिंग डिजायरेबल रिजल्ट, ठीक है, उसका कोई रिजल्ट भी आना चाहिए, उसका कोई प्रभाव पड़ना चाहिए। फिर कह रहा है प्रोवाइड ऑल नेसेसरी इंफॉर्मेशन, उसके साथ साथ आपको सभी अनिवार्य क्या करना पड़ेगा, इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा, जो भी उसका इंफॉर्मेशन है वो सारे अनिवार्य इंफॉर्मेशन को देना पड़ेगा, महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन को देना पड़ेगा, निर्देश जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। फिर कहा गया है कि give something extra when desired, ठीक है, मीन्स कहा गया है कि कुछ और भी एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा। एक्स्ट्रा मतलब समझ है कि आपको और भी बातें बतानी पड़ेगी जो वहां पे जरूरत पड़ेंगी, ठीक है। ये हो गया आपका कंप्लीटनेस में। अब बातें यहाँ पे आती है करेक्टनेस का, किसका, करेक्टनेस का, मीन्स सही सही आपको सब कुछ बताना है, ठीक है। वही कहा गया कि the core of correctness is proper grammar, ठीक है। मीन्स कहा गया कि जब आप किसी से बात करते हैं ना तो प्रॉपर ग्रामर का यूज करना है आपको, ठीक है। पंक्चुएशन एंड स्पेलिंग, ठीक है, जब आप स्पेलिंग बोलते हो और पंक्चुएशन करते हो, ठीक है, उच्चारण करते हो तो सही से उच्चारण आपको करना है, ऐसा नहीं कि जैसे से कुछ भी बोल देंगे, है ना। फिर use of use the correct level of language, means कहा गया कि आपको भाषा का सही लेवल का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी भाषा का प्रयोग वहां पे करोगे, सो ठीक है। नेक्स्ट कहा गया कि include only words and figures, बोला ना कि उसमें जो है ना सिर्फ वर्ड का प्रयोग करें, फिगर, फिगर मतलब चित्र वगैरह होता है ना, उसका प्रयोग करें, ठीक है। नेक्स्ट है grammar, punctuation and spelling should be proper, ठीक है, कि उसका जो ग्रामर होना चाहिए वो, पंक्चुएशन जो होना चाहिए वो, और स्पेलिंग जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, सही होना चाहिए एकदम, तभी वो Effective Communication कहलाएगा, अन्यथा नहीं कहलाएगा। फिर नेक्स्ट आपका तीसरा है क्लैरिटी। क्लैरिटी मतलब समझते हैं स्पष्टता से, ठीक है, साफ साफ सब कुछ बताना चाहिए, ठीक है। वही कहा गया कि clarity demands that the business should be correct and concrete, means कहा गया ना कि जिस चीज पे आप फोकस कर रहे हैं, ठीक है, वो कैसा होना चाहिए, एकदम करेक्ट होना चाहिए, सही होना चाहिए, और कंक्रीट मीन्स ठोस होना चाहिए, ठीक है, ताकि लोग जो है ना उस पर विश्वास कर सके। फिर कहा गया कि पर्पस शुड बी क्लियर, ठीक है, उसका जो उद्देश्य रहेगा वो एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है, मीन्स कम्युनिकेशन जिस चीज के लिए आप बात कर रहे हो वो कैसा होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। फिर कहा कि proper punctuation makes writing clear, means कहा गया ना कि बढ़िया से आपको प्रोनाउंसिएशन जब करोगे ना, ठीक है, तो ये जो है ना आपके राइटिंग को क्या करेगा, क्लियर करेगा, आपकी बातों को जो है ना वो क्या करेगा, क्लियर करेगा। नेक्स्ट कहा गया कि चूज एक्यूरेट फैमिलियर वर्ड्स, ठीक है, मीन्स ऐसे वर्ड का आपको प्रयोग करना है जो आपको ल-, ऐसा ना लगे कि कहीं आप कभी आप सुने ही ना हो, ठीक है, आपको ऐसे वर्ड का प्रयोग करना है जो सुना सुना हो, ठीक है।
अब देखिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट में लिखा है create, create effective sentence and paragraph, ठीक है। मीन्स ऐसा ऐसा सेंटेंस आपको यूज करना है, ठीक है, जो इफेक्टिव लगे, प्रभावशाली लगे, है ना, जो लोगों के मन में कोई प्रभाव डाले, ठीक है। अब देखिए आगे है क्योर्सी, ठीक है। अब इसमें कहा गया कि बीइंग हम्बल एंड पोलाइट, ठीक है, आपको जो है ना विनम्र रहना है, ठीक है, पोलाइट मतलब शांत शांत रहना, ठीक है, मीन्स विनम्र रूप से आपको रहना है और शांत रहना है, ठीक है, जब आप किसी से बात करते हो तो। वही कहा गया कि courtesy is more important and advantageous in business writing, ठीक है। अगर आप किसी से बिजनेस करना चाहते हो तो बिजनेस राइटिंग में जो है ना हम्बल एंड पोलाइट जो होता है वो क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। फिर कहा गया कि आंसर योर मेल प्रोमोटली, ठीक है, कि अगर आपको मेल लिखना ना, अगर आप मेल लिख रहे हैं तो आपको फॉर्मल लैंग्वेजेस का प्रयोग करना है, ठीक है। फिर कहा गया कि use expression that show respect, मान लीजिए अगर आप किसी से बात करते हैं, ठीक है, तो आपको एक्सप्रेशन देना है, जैसे मान लीजिए वो कुछ बोला आपको, ठीक है, तो आपको ऐसा एक्सप्रेशन देना है कि हाँ आप समझ गए, ठीक है। कहा गया कि be sincere, tactful, thoughtful and appreciable, ठीक है, मीन्स कहा गया ना कि आपको जो होना है, ठीक है, आपको सिंसियर रहना है, ठीक है, टैक्टफुल होना है और थॉटफुल, ठीक है, सोचनीय रहना है, ठीक है, ये सब बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए। अब पांचवा जो आता आता है आपका एक्टिव लिसनिंग, क्या आता है एक्टिव लिसनिंग। जैसे मान लीजिए आप किसी से बातचीत करते हो, ठीक है, तो आपको बढ़िया से पहले सुनना पड़ेगा, है ना, सुनने में सक्रिय होना पड़ेगा। आप अगर किसी की बातों को नहीं सुन पाओगे तो क्या इसका रिप्लाई कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो वही लिखा हुआ कि paying attention to the speaker tone of voice, means कहा है कि जो स्पीकर है, जो बोल रहा है, उसके बातों पर जो है ना आपको क्या करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। उसके साथ साथ उसके बॉडी लैंग्वेज पे ध्यान देना चाहिए और other non verbal cues to better understand their message, ठीक है, कि वो अगर कुछ इशारा भी कर रहा है तो उसकी बातों को समझना आपको पड़ेगा ताकि आप उसके आंसर को जो है सही तरीके से बता सको। फिर छठा आपका है विजुअल कम्युनिकेशन। क्या है विजुअल कम्युनिकेशन? कहने का अर्थ यह है कि using visual aids like graphs, charts and images to help convey information. Means कहा गया ना कि मान लीजिए अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन देना है लोगों को, और इंफॉर्मेशन के लिए अगर आप ग्राफ्स का प्रयोग करते हो, चार्ट्स का प्रयोग करते हो, इमेजेस का प्रयोग करते हो, ठीक है, तो उससे जो है ना डाउट और भी क्या हो जाता है, तुरंत क्लियर हो जाता है, ठीक है। फिर सातवां है कि अगर आपको इफेक्टिवली कम्युनिकेशन करना है, बातचीत करना है, ठीक है, तो उससे क्या होना चाहिए, उसका उद्देश्य होना चाहिए कि इन्फॉर्म और इंस्पायर, ठीक है, कि उससे कुछ सीख मिलना चाहिए, है ना, और कुछ इंफॉर्मेशन मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ऐसे बिना फालतू में बात कर रहे हो, है ना, ऐसा होना चाहिए क्या? नहीं। वही लिखा हुआ है कि more than just passing the passing on the information, be careful of explaining and clarifying your thoughts and ideas to have an effective means कहना करती है कि जब आप किसी से बातचीत करते हो तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आपको जो है ना इंफॉर्मेशन भी उसको देना है, है ना। उसके साथ साथ अपने जो थॉट्स है, आपको जो सोच है, उसको आपको क्या करना है, क्लियरफाई करना है, ठीक है, ताकि उसको जो है हर बातों को प्रभावी रूप से समझ में आ सके, उसके हर मतलब उसको जो है आपके हर एक बातों को समझ में आ सके, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, और ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लें, क्योंकि इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न है सारे के सारे प्रश्न मेरे ही चैनल पर आपको मिलने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें और अपने दोस्तों में शेयर करें। इससे रिलेटेड अगर कोई प्रश्न होगा दोस्तों तो मुझे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।